पर दोस्तों मेना नाम है गुर्जी सिंग और आज मैं बात करने वाला उन लोगों के बारे में जिन्दगी में बहुत मैनत करते हैं लेकिन उनको तरक्यरी मिलती तो उसके पीछे क्या कारण होते हैं क्या रीजन्स हो सकते हैं मैंने आपको पहले भी बताया कि एक लास में 10 ब अलग अलग तरक्य मिलती है तो आज मैं उन पॉइंट्स पर बात करूँ कि ऐसी कौन को सी चोटी चोटी गलती है हम कर रहे हैं जिसकी वज़र से हमारी तरक्यरी रुक रहे हैं या हम जो गोल अचीव करना चाहते हैं उस गोल तक नहीं पहुच पा रहे है तो अगर दोस्त कि कमपनी है हमारे यार दोस्त कौन से है पूरी दुनिया में एक रूल है कि आप जिस तरीके का आपका सर्कल होगा उनकी फैनेशल सिस्टम उनके गोल उनकी सोच उनकी एक्टिविटी हमेशा बिल्कुल सेम रहती है इसलिए यह बहुत इंपोर्टेंट है कि आप जो अपन कि आप देता हूं कि अगर आप एक चुंबक को लेते हैं और चौवीश धन्टे उसके साथ कील रखते हैं उसकी अगर आप चौवीस गन्टे के बाद हटाओ गए तो वो कील भी तुमस की तरफ काम करने लगेगी इसलिए कहते हैं कि आप आप जिस तरीके का सलगर रखते हैं उस तरीके की सर्कल की एक्टिवीडिटिस आप के अंदर भी आ जाती हैं, आप उसी तरीके जब बोल लें, और सोच रहें और करने लगते हो, तो यह बहुत इंपोर्टेंट है कि आपके पाद जो सर्कल है, जिन लोगों साथ बैठ रहे ह उन लोगों के साथ में आपको कितना सीखनों को मिल रहा है और सीखोंगे वही जो बोलो करते हैं इसलिए अपने सरकल को हमेशा मेंटेन करके रखेगा और अच्छी क्वालिटी के सरकल रखेगा जो आपकी तरह लाइकमेंट हो और कुछ गोल को अचीव करने चाहते हो नेक्स इसी तरह और स्थेलिया को जब नेपोलियन ने हराया था तो उसका हारने का एगी गरण था कि उसकी सेना पांच में लेट हो ग holy और उसके बाद वहीर बंधी बन गया था कियोगी उसको सेना बधी को आने में लेट हो गया था तो तो यो ताइम जो होता न इतना имеет exploded हो कि आपको उसकी कीमत को जानना पड़ेगा दुनिया के जितने भी महाल लोग हैं उन्होंने एक काम बहुत इपोड़न्ट किया उन्होंने अपने टाइम वेस्टे नहीं करी और टाइम का प्रॉपर यूटलाइजिशन करा है तो हमीशा याद रखिएगा कि टाइम वेस्ट न करते हैं जो अपनी लाइफ में इपलिमेंट करते हैं अगर उनको उससे कुछ एउकेशन लेनी है उनको उससे कुछ सीखना है तो वो इस तरीगी अपलिकेशन तभी यूज करते हैं और आपना टाइम को वेस्ट करने के लिए इस तरीगी अपलिकेशन को यूज नहीं करते social media बहुत अच्छा platform है लेकिन उसको utilize कैसे करना है उसको use कैसे करना है ये बहुत important है और ये उन 10% लोगों को बहुत अची तरी के लिए पता है तो कई बार ऐसा भी होता है कि उनको कुछ करने के लिए हमें जूपई बोलना पड़ता है तो इसलिए सबको कुछ करना बंद कर दीजे और हर किसी को हाँ कहना बंद कर दीजे क्योंकि ना कहना आप इतना important है कि हो सटा है कि आप अपना कोई काम कर रहे हो आपना कोई targeted काम कर आपने goal को अचीव करने लिए कुछ कर रहे हो जो आपका समय बचाता है तो इसलिए हमेशा कोशिश करें कि जो काम बहुत important हो उसी को करिए जबरदस्ति आप किसी को काम को मत करिए कि आपको उसको कुछ करना है इसके बद जो point आता है वो होता है important things अचलिए हमें पता ही न जा रहे हो लेकिन उसके productivity क्या निकल रही है आपको सरजर्ड क्या मिल रहा है तो हमें पहली बात तो यह decide करना है कि हमने कौन सा productive काम करना है अपनी life को और अपनी target को पाने के लिए तो हमें क्या करना है अपने concern area बनाना है जिसे कहते हैं इतना बड़ा गोला बनाएंगे त तो उस गोले के अंदर हम 25 चीजोगों रखेंगे जो इंप्वारी लाइविक करना के लिए उसके बाद हम क्या करें कि उस 25 चीजों में से 5 चीजों को चुनेंगे बाकि 20 चीजों कुछ गोले के बार निकाल लेंगे तो फिर वो हमारे पास important चीज़ होगी जो हमने करनी है उस पांच चीजों में भी छोटा सा गोला बनाएंगे उस गोले के अंतर उन सिर्फ दो चीजों को लगेंगे या एक चीज को रखेंगे जो हमारा टार्गेट है और जब हम उस टार्गेट के ओपर काम करना शुरू करेंगे तो हमारे लिए achievement की speed बहुत तेजी से बढ़ होना है तो आगेज हम पूरी कोशिश करेंगे कि हम एक से टार्गेट को पर काम करने की कोशिश करें सबसे important point है कि आपको action लेना है और action लेना बहुत important है क्योंकि हम live में बोलते बहुत हैं करते बहुत हैं सोचते बहुत हैं लेकिन action नहीं लेते अगर हम बहुत कुछ सोचत थोड़ सा कि जब तर आपका इंपलिमेंट नहीं हुआ तब तर उसकी वल्यू नहीं है हमारे पुराणों में भी लिखा है काल करे सू आज कर आज करे सू अब इस टालंग डोली वाली फर्मूला है ना उसको हमें चेंज करना पड़े कि आज मेरा मन नहीं है क्योंकि बहुत क्वश्क में तब तो सबसे इंपॉर्डंट पॉइंट पीसित एच में अपनी ख्याल रखना है हम करते हैं कि हम दुनिया वर में सब का ख्याल रखते हैं, हम सब का काम करते हैं, हमें सब के जयान रहता है, लेकिन हम अपना ख्याल नहीं रखते हैं, अपनी बोडी का ख्याल नहीं रखते हैं, जिससे हम चलते हैं, हमारी पूरी दुनिया जिससे चलती है, हम गाड़ी की सब पिदो कराते हैं हम अपनी टैप्ट पूंसे कराते हैं उसका काड बना कर रखते हैं लेकिन अपनी बारी के लिपोई काड़ नहीं हैं तरह हमारा पेड शरीर जो हैं पेड की तरह हम उसी तरीके से ग्रोय होगी अगर अगर आप पेड को यूरिया देते हो खाट डालते हो तो पेड़ बहुत अच्छा गुरू होता है, हरी हरी पक्तिया निकलती है वैसे ही हमारे शेरीर होता है हम क्या खाते हैं वो बहुत इपोटन होता है हमें daily exercise हम जब exercise करते हैं हमारे body blood circulation ठरखता है जब हमारे blood circulation चलेगा, हमारी eyes और से लेके body का हर पार्ट बिल्कुर active रहेगा और जब आप active रहोगे तो आपकी हर जीज़ आप बहुत फोर्ती और बहुत तीज़ीज़े करपाऊगे आप कोशिच करके देखिए, जिस दिन आप exercise करते हूँ उस दिन आपका दिन को और जाप exercise नहीं करते हूँ उस दोनों दिन को compare करोगे आपको मेरा answer भिंज जाएगा ये बहुत important है कि हमने अपने आपको fit करना है क्योंकि अपने आपको प्यार करना सबसे दुनिया में important का में जिस दिन आप अपने आपको प्यार करने लोगों को उस दिन दुनिया आपसे प्यार करने होगे क्योंकि आप की ऐसी personality निकर गयागी कि दुनिया आपको solute करेगी तो दोस्तों ये थे कुछ ऐसे पॉंट जिसको आप अपने लाइफ हे इंप्लेमेंट करके बहुत सारे चेंज़स ला सकते हो और अपने गोल को अचीव कर सकते हो तो दोस्तों कैसा रगा आपको मेरा वीडियो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में सब्सक्राइब शेर और लाइक करना मत भूलेगा और बैल आइकन जुरूर दबादेगा क्योंकि मेरे आने वाली वीडियोस और वीडियोपेकरशन आपके बाद आ चाहिए